They call me a god. They call me a god. They call
Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम एक और नई क्रिएटिविटी करने वाले हैं। सो, मैंने यहाँ पे पांच बड़े साइज़ के मिट्टी के ग्लास लिए हैं एंड जिसे कि हम कुल्हड़ भी बोलते हैं। तो इनसे आज हम एक ब्यूटीफुल सा आर्ट पीस बनाने वाले हैं। सो, मैंने यहाँ पे सबसे पहले यहाँ नीचे की साइड में इनमें पांचों में एक होल बना दिया है एंड इसके बाद मैंने वाइट एक्रेलिक कलर को इन पर अप्लाई कर दिया ताकि एक अच्छा बेस मिल जाए एंड बाद में हमें कलरिंग करने में आसानी रहे। सो, इनमें से मैंने पांचों पे यहाँ पे वाइट कलर अप्लाई कर दिया है एंड इसके बाद मैंने लाइट पर्पल कलर लिया एंड कुल्हड़ पर पेंट करना स्टार्ट कर दिया है। सो, मैं यहाँ पर सारे ग्लासेस पर सेम कलर नहीं करने वाली हूँ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर करेंगे हम। अगर हम सेम कलर करेंगे वो भी ठीक लगेगा, बट अगर हम डिफरेंट टाइप के कलर करेंगे then वो ज़्यादा बेटर लगेगा सेम कलर से। सो, मैं यहाँ पर भी अलग अलग कलर ही करने वाली हूँ सारे ग्लासेस पर, जिनमें से कि मैंने दो ग्लासेस पर तो पर्पल कलर किया है एंड दो ग्लासेस पर मैं पिंक कलर करने वाली हूँ, light pink colour, and last वाले पर मैं येलो कलर करूँगी, लाइट येलो। एंड अब हम इसके ग्लासेस के बेस कंप्लीट होने के बाद अभी इसमें हम और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाएंगे, because इतना बोरिंग सा तो नहीं छोड़ने वाली हूँ मैं इसे। तो इसे और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए मैं इसे और डिज़ाइंस एंड और डिटेल्स वगैरह ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे ब्लैक कलर से इसके बॉर्डर को कलर कर रही हूँ। पहले तो मैंने बहुत ही पतली सी लेयर रखी थी, बट वो मुझे कुछ ख़ास अच्छी नहीं लग रही थी, तो मैंने और भी ज़्यादा चौड़ी कर दी है वो। एंड सारे ग्लासेस पर मैं सेम ही डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। ग्लासेस के बेस पर भले ही मैंने अलग अलग तरह के कलर किए हों, बट इसमें जो हम डिज़ाइंस बनाएंगे, जो डिटेल्स ऐड करेंगे, वो हम सारे ग्लासेस पर सेम ही रखेंगे। अलग अलग तरह के डिज़ाइंस भी मैं बना सकती थी, बट जो हम सेम तरह के डिज़ाइंस बनाएंगे वो ज़्यादा बेटर लगेंगे then different type के डिज़ाइन से। सो, मैं यहाँ पर सब पर सेम ही कलर करने वाली हूँ। सारे ग्लासेस के बोर्ड पर मैंने ब्लैक कलर किया है एंड इसके बाद अब हम और भी ज़्यादा डिटेल्स ऐड करेंगे और भी ज़्यादा डिज़ाइंस बनाएंगे। एंड इसके बाद मैंने ग्रीन कलर से सारे ग्लासेस पर ब्लैक बॉर्डर के पास एक और डिज़ाइन बनाया एंड कुल्हड़ के नीचे की साइड में भी मैं और ज़्यादा डिज़ाइंस बनाऊंगी और ज़्यादा डिटेल्स बनाऊंगी ताकि इसमें और भी ज़्यादा खूबसूरती आए और भी ज़्यादा गुड लुक दे ये। एंड इसमें मैं कुछ इस तरह के लीव्स वगैरह बना रही हूँ एंड सारे ग्लासेस पर मैं सेम ही डिज़ाइन बनाऊंगी, डिफरेंट टाइप का कुछ भी नहीं करना है। ग्लासेस के बेस पर ही हम अलग कलर करेंगे, बाकी जो हमारे डिज़ाइंस होंगे वो हम सेम कलर से एंड सेम डिज़ाइन ही बनाएंगे।
सो, मैंने यहाँ पे ग्लासेस के नीचे का जो हमारा बॉर्डर है उस पर मैंने एक अलग तरह का डिज़ाइन बनाया, कुछ लीव्स वगैरह। एंड इसके बाद मैं डार्क ग्रीन से इसमें डिटेल्स ऐड करूँगी। डिटेल्स ऐड करने के बाद मैं इसमें जो हमारा बीच का गैप बच रहा है उसमें मैं कुछ फ्लावर्स वगैरह बनाऊंगी और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक देने के लिए। सो, मैंने यहाँ पे सारे ग्लासेस पर ही इस तरह से सर्कल में वाइट कलर किया है एंड इसके बाद रेड कलर से हम इस तरह से फ्लावर्स बना देंगे। वैसे जैसे जैसे इन ग्लासेस में डिटेल्स ऐड हो रही हैं, डिज़ाइंस बनते जा रहे हैं, इनमें और भी ज़्यादा जान आती जा रही है और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। एंड सच कहूँ तो मुझे तो ये अभी से बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। बट हम इसमें इतने ही डिज़ाइंस नहीं रहने देंगे और भी ज़्यादा ऐड करेंगे इसमें डिज़ाइंस एंड डिटेल्स वगैरह। सो, इसका जो नीचे का बेस था उसमें भी मैं इस तरह से कुछ लीव्स टाइप बना रही हूँ। जो हमारे ग्लासेस के कलर हैं उसी के कलर के अकॉर्डिंग ही मैं इसमें नीचे का बेस का डिज़ाइन बना रही हूँ। जैसे कि जो हमारे लाइट पर्पल कलर थे उसमें मैं डार्क पर्पल कलर का डिज़ाइन बनाया है एंड जो हमारे पिंक कलर थे उसमें मैंने रेड कलर का डिज़ाइन बनाया है एंड जो लाइट येलो कलर का ग्लास है उस पर मैंने डार्क येलो कलर से डिज़ाइन बनाया है। सच कहूँ तो ये ना अभी से मुझे बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है, बट मैं इसे इतना ही नहीं छोड़ने वाली हूँ, और भी ज़्यादा डिटेल्स और डिज़ाइंस ऐड करने वाली हूँ। Because हम कोई भी आर्ट पीस बनाते हैं ना तो उसमें जितनी ज़्यादा डिटेल्स ऐड करी जाए ना उतना कम, because ऐसा भी नहीं है कि हम उसमें खिचड़ी पका दें, बट हाँ जो हमारा Showpiece या आर्ट पीस हम जो भी बनाते हैं उसके अकॉर्डिंग हम डिटेल्स जितनी अच्छी से जितनी सफाई से ऐड करते हैं ना वो उतना ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। चाहे हम कोई पेंटिंग बनाएं, कोई स्केचेस बनाएं या कोई Showpiece बनाएं, डिटेल्स से ही तो चीज़ों में जान आती है ना। वैसे सच कहूँ तो मुझे इसमें कलर करना बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बट मैं बहुत थक भी गई थी इसे बनाते टाइम, काफ़ी टाइम लगा मुझे इसे बनाने में। बट जब इसका फाइनल लुक आया ना, सच में उससे मुझे इतना रिलैक्स फील हुआ ना, सच में बहुत अच्छा लगा मुझे इसे बना के। इसमें मुझे क्या डिज़ाइन बनाना है वो तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, बट जब तक कि मैं सेटिस्फाई नहीं हो रही थी मैं इसमें डिज़ाइंस ऐड करती जा रही थी। इसमें एक्चुअली में एग्जैक्टली क्या डिज़ाइन बनाना है, क्या डिटेल्स बनानी है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। बस मैं ऐसे ही जो भी मुझे ठीक लग रहा था, जो मुझे बेटर लग रहा था, वो चीज़ मैं इसमें ऐड करती जा रही थी। बट इतने से भी सच कहूँ ये काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक दे रहा था। सो, मैंने यहाँ पे कुछ और डिज़ाइन इसके बॉर्डर में बनाए हैं एंड डिटेल्स वगैरह ऐड की हैं। वैसे इस पूरे आर्ट पीस में सच कहूँ तो सबसे ज़्यादा टाइम ना मुझे ग्लासेस पर पेंट करने में और उनके डिज़ाइंस बनाने में ही लगा, because हर एक चीज़ मुझे काफ़ी डिटेल्स के साथ और काफ़ी फिनिशिंग के साथ कंप्लीट करनी थी। सो सबसे ज़्यादा टाइम ना मेरा इसी में लगा था। मैं सच कहूँ थक गई थी बैठे बैठे कि इन्हें बनाते हुए, बट जैसे जैसे ये कंप्लीट होता जा रहा था ना मुझे काफ़ी रिलैक्स फील हो रहा था, because ये इतना क्यूट लग रहे थे ना ग्लास, एंड मुझे लग रहा था कि हाँ मेरी मेहनत वसूल होती जा रही है। सो मुझे यहाँ पे काफ़ी रिलैक्स हुआ।
एंड अब मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी ये डिज़ाइन बनाकर कंप्लीट करूँगी सारे ग्लासेस पर। डिज़ाइन कंप्लीट होने के बाद जो हमारा बीच का थोड़ा सा पार्ट बच रहा था ना ग्लासेस पर, उसमें मैं यहाँ पर ये छोटे छोटे मिरर के पीसेस लूँगी एंड इन्हें फेविकॉल की हेल्प से चिपका दूँगी। यहाँ पर सारे ग्लासेस पर ही मैं इन मिरर के पीसेस को चिपकाऊंगी। सो, ये ग्लास तो हमारे यहाँ पर डेकोरेट हो चुके हैं, फाइनली ये कंप्लीट हो जाएंगे इन मिरर को चिपकाने के बाद। एंड इसके बाद हमारा फर्स्ट स्टेप जो कि कंप्लीट हो जाएगा। ग्लासेस हमारे डेकोरेट हो ही चुके हैं लगभग में। सारे ग्लासेस पर इस तरह के मिरर के पीसेस चिपकाने के बाद मैं यहाँ पे ब्लैक कलर लूँगी एंड ब्लैक कलर पे मैं इस बीच में इस तरह से सारे ग्लासेस पर थोड़े डॉट डॉट कर दूँगी जो कि और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं। एंड डॉट डॉट करने के बाद मैं यहाँ पे कुछ बीड्स लूँगी एंड जो हमारा ग्लासेस का बॉर्डर है ना, मैं उस बॉर्डर के बीच में जो हमारा डिज़ाइन है उसके बीच में इस तरह से चिपका दूंगी। स्टोन्स को चिपकाने के बाद यहाँ पर हमारे ये सारे ग्लासेस डेकोरेट हो चुके हैं फाइनली कम्प्लीटली। एंड आप देख सकते हैं कि ये कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं, इतने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। सच कहूँ तो मुझे ये इतने ज़्यादा पसंद आए ना, बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहे थे मुझे ये। एंड अब हम यहाँ पे अपना सेकंड स्टेप भी कंप्लीट करेंगे, जिसमें मैंने एक स्टिक ली है एंड दोनों साइड से मैंने ब्लैक कलर को कर दिया है। इसके बाद मैंने रेड कलर की ऊन ली है, जिससे कि अब मैं यहाँ पे इस ऊन से पूरी स्टिक को कवर कर दूंगी, पूरी स्टिक पर इस ऊन को लपेट दूंगी। आपको यहाँ पे स्टिक थोड़ी मजबूत ही लेनी है, आपकी स्टिक कमज़ोर नहीं होनी चाहिए, बिकॉज अगर आपकी स्टिक कमज़ोर होगी तो आपका पूरा आर्ट पीस ख़राब हो सकता है। अगर स्टिक आपकी टूट गई तो आर्ट पीस आपका पूरा बेकार हो जाएगा, आपकी सारी मेहनत बेकार जाएगी। एंड अब मैं यहाँ पे जल्दी जल्दी इस वूल से इस स्टिक को कवर कर दूंगी। एंड अब जो हमने अपने ग्लासेस रेडी किए थे ना, वो हमें इस स्टिक पर हैंग करने हैं। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि हमारी स्टिक कमज़ोर नहीं होनी चाहिए, बिकॉज जो हमारे ग्लासेस हैं उनका वज़न की वजह से ये स्टिक टूट ना जाए, इसलिए आपको स्टिक मजबूत ही रखनी है। सो, अब मैं यहाँ पे अपने ग्लासेस को हैंग करूँगी, जिसके लिए मैंने ऊन ली है। ऊन को भी आपको सिंगल नहीं रखनी है, अगर सिंगल रखेंगे तो उसके भी टूटने का डर रह सकता है, जैसे कि आपके ग्लास नीचे गिर के टूट सकते हैं। मैंने यहाँ पर वूल के चार पीस लिए हैं और चारों को मैंने स्टिक में इस तरह से नोट टाई कर दिया है। इसके बाद मैंने ऊन में यहाँ पे तीन बीड्स को डाल दिया है और जो हमने अपने ग्लास के बैक साइड में जो होल किया था ना, उसमें से मैंने ऊन को डाल दिया है। और लास्ट में मैं ब्लू कलर की दो दो बेल्स सारे ग्लासेस में डाल दूंगी। मैंने यहाँ पर स्टिक में थोड़ा गैप देते हुए ही सारे ग्लासेस को हैंग किया है एंड ये हमारा Wall Hanging Showpiece जो है वो बनकर रेडी हो जाएगा। एंड इसके बाद मैंने यहाँ पे सारे ग्लासेस को हैंग कर दिया है। स्टिक को भी मैं इतना सिंपल नहीं रखने वाली हूँ, बिकॉज ये इतनी सिंपल सी जो है वो बिल्कुल बोरिंग सी लग रही है, इसीलिए मैं इस स्टिक को अभी और भी ज़्यादा डेकोरेट करूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पर स्टिक के दोनों साइड में ब्लू कलर की दो बेल्स ली हैं एंड ऊन की हेल्प से उन्हें इस तरह से हैंग कर दूँगी।
बीच का जो हमारा पार्ट बच रहा था उसे भी मैं इस तरह से खाली नहीं रहने देने वाली, उसमें भी मैं और ज़्यादा डेकोरेशन करूँगी ताकि और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक आए इसमें। तो मैंने यहाँ पे दोनों बेल्स को इस तरह से हैंग कर दिया है। एंड अब मैं स्टिक के बीच का जो हमारा पार्ट है उसमें फेविकॉल की हेल्प से तीन बड़े साइज़ के मिरर को चिपका दूँगी। एंड जो बाकी का पार्ट है उसमें मैं कुछ मिरर के पीसेस एंड कुछ बीड्स को फेविकॉल से चिपका कर डेकोरेशन कर दूंगी। एंड अभी हमारा आर्ट पीस बनकर रेडी हो चुका है। सच कहूँ तो मुझे इतना रिलैक्स फील हुआ जब ये कंप्लीट हो गया था, बिकॉज़ इसमें पूरा दिन लग गया था मुझे इसे बनाने में। सबसे ज़्यादा टाइम ना इस ग्लासेस को डेकोरेशन में लगा था, बिकॉज़ काफ़ी बारीकी से इसमें डिटेल्स एंड डिज़ाइंस ऐड करने थे हमें, तो उसमें सबसे ज़्यादा टाइम लगा था। बट लास्ट में जो इसका रिज़ल्ट आया ना उसे देख के मुझे इतनी खुशी हुई, बिकॉज़ ये इतना प्यारा लग रहा था ना, बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था मुझे तो ये। एंड आपको कैसा लगा ना ये फाइनली देखकर आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड मुझे सच में बहुत अच्छा लगता है इस तरह के आर्ट पीसेस को घर पर बनाना, नई नई चीज़ें क्रिएटिव करना। एंड वैसे घर पर बने Showpiece में जो बात होती है ना वो मार्केट से लाए हुए Showpiece में नहीं होती है। एंड मुझे तो ये Wall Hanging सच में बहुत प्यारा लग रहा था। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।